एक एडजस्टमेंट हम देखेंगे जिसमें ये कहा गया होगा कि देनदारों से प्राप्य विपत्र। हमने इस पूरे विषय में विनिमय विपत्र के बारे में पढ़ा। एक ऐसा विपत्र जिसमें दो पक्षकार होते हैं, एक लेखक और एक स्वीकर्ता। लेखक यानी कि वो व्यापारी जो माल को बेचता है और स्वीकर्ता यानी कि वो व्यापारी जो उधार माल खरीदता है। लेखक यानी कि विक्रेता व्यापारी एक विपत्र लिखता है कि मैंने तुमको माल बेचा है और इतने इतने समय के बाद तुम इस बेचे गए माल की राशि का भुगतान मुझे कर देना। अब जो क्रेता व्यापारी होता है वो इस विपत्र पर अपनी स्वीकृति देता है कि हाँ, तुमने विपत्र में जो लिखा है वो मैं स्वीकार करता हूँ और जो भी डेट तुमने इसमें लिखी है उस तिथि को, उस डेट को मैं तुम्हारे द्वारा जो भी राशि ड्यू होती है उसको मैं भुगतान करूँगा। यानी ऐसी कंडीशन में एक व्यापारी जो होता है वो ट्रस्ट करते हुए, विश्वास करते हुए उस विनिमय विपत्र के आधार पर एक निश्चित राशि जो होता है उसका माल एक क्रेता व्यापारी को उधार में बेच देता है। अब यहाँ पर बात आती है कि देनदारों से प्राप्य विपत्र, अगर कोई देनदार विपत्र पर स्वीकृति प्राप्त कर लेता है तो ऐसी कंडीशन में फिर हम उसको देनदार ना मानते हुए देनदार की जो स्थिति है वहाँ से हम हटा देते हैं और उसको ये मान लेते हैं कि वो विपत्र का एक स्वीकर्ता से उसने स्वीकृति प्राप्त कर ली है। अब हमको इसको देनदार की जो का जो क्राइटेरिया है उसमें से हम इसको हटा देते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हमको प्राप्य विपत्र जितने के हैं उतनी के अमाउंट को देनदारों में से माइनस कर देना है, जो कि हमने संपत्ति पक्ष में लिखा हुआ है, और जो संपत्ति पक्ष में हमने प्राप्य विपत्र लिखा हुआ है उसमें हमको प्लस कर देना है। कुल मिलाकर भार जो है, बैलेंस जो है वो बैलेंस शीट में इक्वल ही रहेगा। आप देखते हैं कि देनदार की राशि को भी हम बैलेंस शीट के संपत्ति साइड में लिखते हैं, प्राप्य विपत्र की राशि को भी हम बैलेंस शीट के संपत्ति साइड में ही लिखते हैं। बस करना क्या होता है कि जितने की राशि के प्राप्य पत्र की बात की गई है उतने की राशि को देनदार में से निकाल देना है और प्राप्य विपत्र में उसको शामिल कर देना है, यानी कि ऐड कर देना है। कहीं ना कहीं आंसर पे इस, इसका इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन सैद्धांतिक रूप से हमने इसमें सुधार कर दिया।
ऐसे ही हम बात करें लेनदार को दिए गए विपत्र की। दूसरा पक्षकार हमने देखा जिसने विपत्र पर स्वीकृति दी, वो हमारा लेनदार था। अब ऐसी कंडीशन में अगर हमने लेनदार के रूप में उसकी एंट्री अपनी बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में कर दी है और बाद में वो देय विपत्र पर स्वीकृति दे देता है, तो हमको बिल्कुल वैसा ही करना है जैसे कि हमने देनदार और प्राप्य विपत्र की कंडीशन में किया था। यहाँ भी हमको सेम ट्रीटमेंट करना है। हमने बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में जो लेनदार लिखा हुआ है, क्रेडिटर लिखा हुआ है, उसमें से देय विपत्र यानी बिल्स पेबल की अमाउंट को माइनस कर देना है और उतनी ही बिल्स पेबल की अमाउंट को हमने लायबिलिटी साइड में जो देय विपत्र या बिल्स पेबल लिखा हुआ है उसमें ऐड कर देना है। इफेक्ट कुछ भी नहीं पड़ता, लेकिन हम देखते हैं यहाँ पर कि सैद्धांतिक रूप से हमने उसको सही कर दिया है। एक महत्वपूर्ण समायोजन आता है, कई बार एक व्यापारी हमको जो चेक देता है, कई बार हम कैश में भी व्यापार करते हैं, चेक में व्यापार करते हैं। अब तो आप देखते होंगे कि ऑनलाइन बिजनेस के कारण बहुत सारे व्यापार जो होते हैं वो चेक, बैंक, कैश से बिल्कुल हट कर सारा का सारा बिजनेस जो है वो ऑनलाइन हो गया है, ऑनलाइन पेमेंट हम करते हैं। लेकिन जब हम बात चेक की करते हैं, आज भी अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण हिस्सा है चेक लेन देन का। तो ऐसे कंडीशन में कई बार क्या होता है कि ये जो चेक होता है किसी व्यापारी द्वारा, किसी क्रेता व्यापारी द्वारा दिया गया, वो डिसऑनर्ड हो जाता है, अनादृत हो जाता है। हमने विनिमय विपत्र वाले चैप्टर में भी देखा कि किस प्रकार एक क्रेता व्यापारी द्वारा दिया गया चेक कई बार डिसऑनर्ड हो जाता है और हम उसकी एक प्रॉपर जनरल एंट्री भी पास करते हैं। अब अगर यहाँ एडजस्टमेंट में कोई ऐसा पॉइंट आ जाए कि व्यापारी द्वारा दिया गया चेक अनादृत हो गया, तो हम क्या करें? सीधी सीधी सी बात है कि जो देनदार, जिस देनदार ने हमको चेक दिया था, हमने उसको माइनस कर दिया था वहां पर। क्यों? क्योंकि वो देनदार हमारा कम हो गया, उसने हमको चेक दे दिया। लेकिन जब हमने उसको बैंक भेजा तो वो चेक डिसऑनर्ड हो गया। वापस हम देनदार को बढ़ा देंगे कि भाई अभी भी ये देनदार है, अभी तक पैसा हमको मिला नहीं है। तो यहाँ पर हमने बैलेंस शीट में जो देनदार यानी कि डेटर्स लिखा हुआ है उसमें अनादृत चेक की राशि को हमको ऐड कर देना है और वो जो बैंक बैलेंस जिसमें हमने बढ़ा दिया था कि गया हमारे बैंक में पैसा, लेकिन चेक डिसऑनर्ड हो गया, नहीं मिल पाया, वो बैंक बैलेंस जो हमने बढ़ा दिया था, अब उतनी ही राशि यानी अनादृत चेक की राशि से माइनस कर देना है।
तो ओवरऑल दो ट्रीटमेंट हमको यहाँ पे करने हैं। एक तो हमको अनादृत चेक की राशि से डेटर्स को ऐड करना है, बढ़ाना है, और दूसरा ये जो एसेट साइड में हमने बैंक शेष लिखा हुआ है उसमें हमको अनादृत चेक की राशि को घटा देना है, माइनस कर देना है। अब हमने देखा कि अशोध्य ऋण यानी कि डूबत ऋण को हम हानि मानकर अपलिखित कर देते हैं, देनदारों में से हम उसको माइनस कर देते हैं और हानि मानते हुए हम उसको लाभ हानि खाते के डेबिट साइड में लिख देते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जिस देनदार को हम बैड डेब्ट्स यानी कि खराब देनदार मानकर उसको दी गई रकम को डूबत ऋण मान लेते हैं, भविष्य में उससे हमको पैसा मिल जाता है यानी कि वसूल हो जाता है। इस रकम को हम अशोध्य ऋण से वसूली मान लेते हैं। अगर ऐसा हो जाए तो हमको इसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी चाहिए, यानी कैसे हम इसको एडजस्ट करेंगे। अब क्योंकि जिन देनदारों को हमने बैड डेब्ट्स मानकर हानि के अंतर्गत उनको हमने डाल दिया था लाभ हानि में, वही राशि अब हमको प्राप्त हो गई, वसूल हो गई, यानी एक प्रकार से ये हमको लाभ हो गया और इसी अमाउंट को हमको लाभ या आय मानते हुए हमको इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखना चाहिए, क्योंकि जितनी भी इनकम, जितनी भी आय, जितने भी प्रॉफिट होते हैं उनको हम according to golden rule profit and loss account के क्रेडिट साइड में लिखते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, क्योंकि ये हमको वसूल हो रहा है, पैसा हमको प्राप्त हो रहा है देनदारों से, यानी कि हमने बैलेंस शीट में एसेट साइड में जो कैश लिखी हुई है, रोकड़ हमने जो लिख रखी है, वो अब हमारी इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो एक बार हमको रोकड़ जो हमने बैलेंस शीट में लिखी हुई है उसमें हमको अशोध्य ऋण से वसूली की अमाउंट को जोड़ देना है। तो जो दो जगह हमने इसको एडजस्ट किया, एक तो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट में हमने इसको लिखा और दूसरा हमने इसको चिट्ठे के संपत्ति पक्ष के कैश में इंक्रीज कर दिया, यानी कि जोड़ दिया। दूसरा एक एडजस्टमेंट हमको देखने को मिलता है, और इस तरह की गलतियां भी कई बार हम करते हैं तब जबकि हम जनरल एंट्री पास करते हैं। हमने देखा कि जो संपत्तियां होती हैं, जो स्थायी संपत्तियां होती हैं, वो माल से अलग होती हैं। जब हम उनको खरीदते हैं, हम उनको परचेस करते हैं, तो हमको उनको क्रय में शामिल नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्रय में तो हम उस वस्तु को शामिल करते हैं जो माल होती है, यानी कि वो वस्तु जिनको हम पुनः विक्रय के लिए खरीदते हैं। स्थायी संपत्तियां तो भाई व्यापार की संपत्ति है, हमको बेचने के लिए हम उनको थोड़ी ना खरीदते हैं।
लेकिन हम इस तरह की गलतियाँ कई बार कर देते हैं, जैसे कि फर्नीचर खरीदा। अब खरीदा शब्द को सुनकर फट से हम उसकी एंट्री करते हैं क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाता से। ये मिस्टेक हो जाती है। हमने रेस्टिफिकेशन ऑफ एरर में भी देखा, अशुद्धियों के सुधार में भी देखा कि किस प्रकार ये छोटी-छोटी गलतियाँ पूरे के पूरे trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट को प्रभावित कर देती हैं। यहाँ पर हमको ध्यान में रखना है कि अगर इस तरह से कोई मिस्टेक हो गई है, कोई फिक्स एसेट्स, कोई संपत्ति हमने खरीदी है और क्रय में उसकी एंट्री हमने कर दी है, तो सीधी सीधी सी बात है कि ट्रेडिंग अकाउंट में हमने जो क्रय यानी कि परचेस लिखा हुआ है उसमें से हम इस संपत्ति के अमाउंट को घटा देंगे, माइनस कर देंगे। पहली बात। दूसरी बात, इस संपत्ति की जितनी अमाउंट थी उतनी अमाउंट को हम बैलेंस शीट के संपत्ति साइड में जो भी रिलेटेड संपत्ति है, अगर मशीन की अमाउंट है तो मशीन में ऐड कर देंगे, फर्नीचर की अमाउंट है तो फर्नीचर में ऐड कर देंगे, अगर कोई नई संपत्ति है तो फिर उसको अलग से हम संपत्ति साइड में लिख देंगे। तो एक बार हमको परचेस में से माइनस करना है और दूसरी बार हमको बैलेंस शीट के एसेट साइड में शो करना है। ऐसे ही हमको एक एडजस्टमेंट देखने को मिलता है, मशीन लगाने के व्यय को मशीन खाते में लिख दिया। हमने देखा कि जब हम मशीन खरीदते हैं तो केवल मशीन की लागत ही नहीं बल्कि मशीन को खरीदने के बाद उसको लाने ले जाने के व्यय, जहाँ पे हमने उसको खरीदा वहाँ से अपने फर्म तक लाने का व्यय, उसको स्टैब्लिश करने का व्यय, स्थापित करने का व्यय, और जो छोटे-मोटे उपकरण लगे, जो कल पुर्जे लगे उसको स्थापित करने में, वो सारे व्यय मिलकर मशीन की लागत बन जाते हैं, मशीन की लागत कहलाते हैं। कई बार हम मशीनों पर किए गए स्थापना व्यय या लाने ले जाने के व्यय को अलग से एंट्री कर देते हैं, ये गलत है। अगर इस तरह की कोई गलती हुई है तो यहाँ पर हमको एडजस्टमेंट में उसको सुधार लेना है। मान लीजिए मशीन को स्थापित करने के लिए मजदूरी दी गई, तो ये वह मशीन की लागत में जुड़ना चाहिए, यानी कि मशीन खाते में डेबिट होना चाहिए। अगर हमने मजदूरी में इसको जोड़ दिया है तो ऐसी कंडीशन में हमने ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में जो मजदूरी लिखी है उसमें से इस व्यय को, नई मशीन की स्थापना पर दी गई मजदूरी के व्यय को घटा देना है, पहला एडजस्टमेंट। और दूसरा, इस मजदूरी की राशि को हमको मशीन की अमाउंट में जोड़ देना है, जो हमने बैलेंस शीट के एसेट साइड में मशीनरी लिखी हुई है, जब हमने परचेस की थी तो जो अमाउंट दी गई थी वो, उसमें हमको इस स्थापना व्यय की मजदूरी की राशि को जोड़ देना है।
एक एडजस्टमेंट हमको देखने को मिलता है निजी क्रय। हम पर्सनल कुछ परचेस करते हैं और उसको डाल देते हैं क्रय में। भाई यहाँ ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में हमने जो क्रय लिखा है वो तो एक फर्म से रिलेटेड है। जब हम माल का क्रय करते हैं तो हम यहाँ पर परचेस में उसकी एंट्री करते हैं। निजी अगर हमने कुछ क्रय किया है तो वो कहाँ चला जाएगा? वो जाएगा आहरण में। हमने गलती क्या की? आहरण में जो हमको राशि डालनी चाहिए थी वो हमने ऐड कर दी परचेस में। अब हमको इसको कैसे सुधारना पड़ेगा, क्या एडजस्टमेंट हम करेंगे? परचेस में से इस निजी क्रय की राशि को घटा देंगे और उतनी ही अमाउंट जो निजी क्रय की जो राशि है उतनी ही अमाउंट को हमने ड्राइंग जो लिखा हुआ है, आहरण जो लिखा हुआ है, बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में जोड़ देंगे। यहाँ पर फिर ये हमारा बराबर हो जाएगा balance sheet profit and loss and trading account. इसी तरह से कई बार एक बात देखने को मिलती है, विक्रय या वापसी की शर्त पर भेजा गया माल। कई बार एक विक्रेता व्यापारी जो होता है वो क्रेता व्यापारी को कुछ माल भेज देता है और बोलता है कि अगर आपको पसंद आता है तो आप रख लेना या फिर मुझे वापस कर देना। अब इसको हम क्या माने? ना तो उसने मंगाया, ना खरीदने की कोई बात हुई, ना विक्रेता व्यापारी बोल रहा है कि मैंने माल बेचा, कुछ बीच की स्थिति यहाँ पर बन जाती है। तो विक्रय या वापसी की शर्त पर भेजा गया जो माल होता है इसको हम विक्रय में तो शामिल नहीं करेंगे, इस बात का हमको विशेष ध्यान रखना है। दूसरी बात, अगर हमने गलती से शामिल कर दिया है, विक्रय या वापसी की शर्त पर भेजा गया माल विक्रय में शामिल किया गया, अगर इस तरह से कोई लाइन दी हुई है तो उसको हमको यहाँ पर एडजस्टमेंट के टाइम घटा देना है, अलग कर देना है। एक महत्वपूर्ण बात यह कि इसको हमको अंतिम स्कंध मानते हुए, एक बार तो हमने घटा दिया फर्स्ट एडजस्टमेंट, दूसरा इसको हमको अंतिम स्कंध मानते हुए इसके जो कॉस्ट प्राइस है हमको ध्यान में रखना है। मार्केट प्राइस की वैल्यूएशन अभी तक की नहीं हमने, इसकी जो कॉस्ट प्राइस है उतनी ही कॉस्ट प्राइस से हमको क्लोजिंग स्टॉक को इंक्रीज कर देना है, यानी इसको हमको बैलेंस शीट के एसेट्स में हमने जो क्लोजिंग स्टॉक अंतिम स्कंध लिखा हुआ है उसमें हमको इसको बढ़ा देना है, ऐड कर देना है। कई बार हमको ऐसा एडजस्टमेंट एक देखने को मिलता है जिसमें दिया गया होता है व्यापारिक अवधि के अंत में प्राप्त माल जिसका लेखा नहीं किया गया।
कई बार आप देखते होंगे कि जब क्लोजिंग का टाइम आता है थर्टी फर्स्ट मार्च, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, या जब भी क्लोजिंग जो एक फर्म करती है तो वहाँ पर इतना ज़्यादा वर्कलोड रहता है कि थोड़े समय से पहले ही हम क्लोज करना चाहते हैं अपने बुक्स ऑफ अकाउंट को, सारी चीज़ें हम वहाँ पर रेडी कर देना चाहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एकदम एंडिंग में कोई माल आया था, यानी कि एंड में एकदम हमने कोई माल खरीदा था और उसकी एंट्री हम नहीं कर पाते हैं, छूट जाता है। ऐसी कंडीशन में हमको क्या करना है कि यहाँ पर हमको व्यापार खाते में हमने जो क्रय लिखा हुआ है उसमें हम ऐड कर देंगे। सीधी सी बात है, क्रय किया गया माल है, लिखना हम भूल गए थे, छूट गया था, तो हम क्रय में ऐड कर देंगे, प्लस कर देंगे। और उधार अगर वो माल है तो उसको हमको लेनदार में भी प्लस करना है, क्योंकि उतने के हमने लेनदार भी भूल गए लिखने, तो लेनदार यानी क्रेडिटर में जो कि हम बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में पहले से लिखे होते हैं, उसमें हमको इस अमाउंट को ऐड कर देना चाहिए। इसके विपरीत एक समायोजन हमको देखने को मिलता है कि व्यापारिक अवधि के अंत में बेचा गया माल जिसका लेखा नहीं किया गया, एकदम क्लोजिंग के टाइम में हमने कुछ माल बेचा और उसको हम लिख नहीं पाए, अब हमको उसको एडजस्ट करके सुधारना है। तो सीधा सीधा सा हमने बेचा है, विक्रय है, तो जो हम ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में हमने जो विक्रय यानी सेल की अमाउंट लिखी हुई है उसमें हम इस राशि को जोड़ देंगे यानी ऐड कर देंगे। और दूसरी बात, क्योंकि सेल से हमारे नए डेटर्स बनते हैं, तो संपत्ति साइड में हमने जो डेटर्स लिखा हुआ है उस डेटर यानी देनदार में हम इतनी ही अमाउंट को प्लस कर देंगे। तो एक ये इसका ट्रीटमेंट हो गया। दूसरी बात, कई बार हमको बहुत सारी हानियों का भी सामना करना पड़ता है जब हम कोई व्यापार करते हैं। जैसे हमने देखा ना, चोरी से हानि, आग से माल नष्ट हो गया, ये हानि। वैसे ही बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, भूकंप, बाढ़, तूफान, अचानक से किसी भी मौसम में बारिश हो जाना, ये जो हानियाँ होती हैं ये आकस्मिक हानियाँ कहलाती हैं। इसके लिए हम प्रिपेयर भी नहीं रहते कि ऐसा हो जाएगा। कई बार आप देखते होंगे ठंड के महीने में बारिश हो जाती है। और भी कई सारी दुर्घटनाएं होती हैं जिनके कारण काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है एक व्यापारी को। और यही कारण है कि इन सब हानियों से बचने के लिए एक व्यापारी अपने माल का बीमा करवा कर रखता है, इंश्योरेंस करवा लेता है। आइए देखते हैं इन हानियों की कंडीशन में किस-किस तरह से ट्रीटमेंट किए जाते हैं। पहली बात, अगर संपत्ति की हानि हुई है, एक बहुत अजीब सी बात यहाँ पर लगती है कि संपत्ति की हानि हुई है, हमने पूंजीगत और आगमगत वाला जो चैप्टर पढ़ा, अगर उस पर हम फोकस करें, उसको हम थोड़ा सा याद करें, तो हमको लगता है कि भाई संपत्ति की हानि हुई है, ये तो पूंजीगत हानि है, व्यापार जो है वो तो प्रत्यक्ष व्यय से संबंधित है, तो फिर इसको हम पूंजीगत हानि क्यों नहीं मानते?
एक्चुअली बही खाते की जो पुरानी धारणाएँ हैं, कुछ अवधारणाएँ हैं, उनके अनुसार ये मान लिया जाता है कि संपत्तियों की अगर हानि हुई है तो भाई उसको व्यापारिक हानि माननी चाहिए और व्यापारिक हानि मानते हुए इन आकस्मिक हानियों को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देना चाहिए। तो बस इन्हीं सिद्धांतों को फॉलो करते हुए हम अगर संपत्तियों पर कोई आकस्मिक हानि हो जाए तो इस हानि की राशि को हम व्यापार खाते यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट में जो व्यापारिक लाभ होता है उसमें से हम इसको माइनस कर देते हैं। और क्योंकि लॉस है, संपत्तियाँ हमारी कम हो गई चाहे वो किसी भी वजह से हुई हो, तो चिट्ठे के संपत्ति साइड में जिस जो भी रिलेटेड संपत्ति है जो नष्ट हुई है उसमें हम इसको माइनस कर देते हैं, यानी कि कम कर देते हैं। अब हम बात करें ये जो माल की हानि हुई है, अभी हम बात कर रहे थे संपत्ति की हानियों की, अब ऐसी ही हानियाँ कई बार माल की भी हो जाती हैं। रास्ते में माल है, गाड़ी पलट गई, अचानक से बाढ़ आ गया, अचानक से तूफान आ गया, अन्य किसी कारण से जो माल है वो क्षतिग्रस्त हो गया। ऐसे कंडीशन में जब हम एंट्री करते हैं या एडजस्टमेंट के लिए हम कोई ट्रीटमेंट करते हैं तो दो चीज़ें हमको ध्यान में रखनी होती है। एक तो हम ये देखते हैं कि जो माल क्षतिग्रस्त हुआ क्या उसका बीमा करवाया गया था, और दूसरी बात, अगर बीमा कराया गया था तो क्या एंट्री करनी है, अगर बीमा नहीं कराया गया था तो क्या एंट्री करनी है। सबसे पहले हम नजर डालें कि अगर माल का बीमा ना कराया गया हो, बीमा कराया ही नहीं गया, पूरा का पूरा लॉस है, आंशिक मिला पूर्णता मिला, इसकी तो कोई, इसका कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, पूरा का पूरा लॉस है। लॉस मानते हुए यहाँ पर हम इसको एंट्री एक पास कर देते हैं, जिससे भी हानि हुई है, तूफान से हानि, बाढ़ से हानि, आग से हानि, तो आग से हानि खाता डेबिट, व्यापार खाता से, जिससे भी हानि हुई है उससे हानि खाता डेबिट, व्यापार खाता से। Loss by fire, loss by theft, loss by accident, debit to trading account, सीधी सीधी सी बात है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, अगर बीमा कराया गया हो, अगर हम माल का बीमा करा भी लेते हैं तो बीमा कंपनी पूरी की पूरी राशि तो स्वीकार करती नहीं है, कुछ आंशिक राशि का भुगतान करती है वैल्यूएशन करने के बाद कि कितना लॉस हुआ है। तो इस कंडीशन में भी अलग-अलग कंडीशन में एंट्रीज भी अलग-अलग हो जाती हैं। यहाँ हमको देखना होता है कि अगर कराया गया है बीमा और पूरा का पूरा लॉस, जितना लॉस हुआ है उसको बीमा कंपनी स्वीकार कर लेती है, तो ऐसी कंडीशन में यहाँ हम एंट्री करते हैं बीमा कंपनी डेबिट हानि खाता से, या फिर कई बार हम उसको व्यापार में ट्रांसफर करते हैं इसलिए व्यापार खाता से। इस तरह की प्रविष्टि भी हम यहाँ पर कर सकते हैं।
एक कंडीशन, अगर आंशिक दावा स्वीकार करती है, यानी जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा दावा स्वीकार कर ले, कुछ हिस्सा 70 परसेंट एटी परसेंट वो स्वीकार करती है, बाकी जो 20 परसेंट होता है वो थोड़ा पूरा लॉस हो जाता है कंपनी के लिए। तो ऐसे कंडीशन में क्या एंट्री करनी चाहिए? ऐसे कंडीशन में हम एंट्री करते हैं इंश्योरेंस कंपनी डेबिट, जितना पैसा मिला उसको हम इसमें डालते हैं insurance company debit. Profit and loss account debit, जो नहीं मिला उसको हम डालते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में। और क्रेडिट में हम यहाँ पर लिखते हैं टू ट्रेडिंग अकाउंट या फिर टू एसेट्स अकाउंट। अगर एसेट्स है तो क्योंकि हमको इस एसेट्स में से उसको माइनस करना होता है तो टू एसेट्स अकाउंट। तो हमको ध्यान रखना है, बहुत ध्यान से हमको समझना है कि क्या जिस माल की हानि हुई, जो माल क्षतिग्रस्त हुआ, उसका बीमा कराया गया था या नहीं। दूसरी बात, अगर कराया गया था तो जितने का लॉस हुआ है उसमें से बीमा कंपनी ने कितने का दावा स्वीकार किया है और कितना लॉस अभी भी बाकी है। अब अगर ये तो हमने बात की क्षतिपूर्ति के स्वीकार करने की, पैसा तो बाद में मिलता है, कैश जो है वो तो बीमा कंपनी बाद में देती है। तो अब हम एंट्री करते हैं कि जब पैसा प्राप्त हो गया बीमा कंपनी से, चाहे वो आंशिक प्राप्त हो, थोड़ा बहुत पैसा प्राप्त हो, पूरा का पूरा प्राप्त हो, दोनों ही कंडीशन में यहाँ पर हम एंट्री करते हैं cash account debit to insurance company, रोकड़ खाता डेबिट बीमा कंपनी खाता से। और इसी जनरल एंट्री के बेस पे फिर हम पोस्टिंग करते हैं trading account, profit and loss account and balance sheet में।